सब्सक्रिप्शन के यहां पर आपको वेरियस कंटेंट्स मिलते हैं वह भी टॉप एडिया के साथ इंडिया के कहां पर सिर्फ एक ही अंडर वन रूफ तो आपको क्या करना है कुछ नहीं करना सिर्फ मागनेट ब्रेंस पर आना है या तो आप यूटुब चानल पर देख सकत हैं यह हमारा अप्लिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं आप से यहां पर किसी भी टाइप का कूपन कोड या कोई भी टाप का सब्सक्रिप्शन नहीं मांगा जाएगा टोटल 100% फ्री एजुकेशन डेडिकेट ली मागनेट बेंस आप तक पहुंचा रहा है इस नए वीडियो म कि सबसे पहले हम समझते हैं क्वेशन के फॉर्माट को तो जब हम फॉर्माट की बात करते हैं कोशन पेपर की बात करते हैं तो सबसे पहले टाइप का कोशन जो हमको देखने को मिलता है वह हमको देखने को मिलता है mcqs जो कि हो गया क्या आपके multiple choice question अब cbsc की guideline यह बोलती strictly follow करना mandatory नहीं है यह थोड़ा ratio उपर निचे हो सकता है बट स्टिल इसलिए मैंने कहा है कि 20-25% to mcqs आप क्या कर सकते हो एक particular paper में expect कर सकते हो ठीक है बट अब देखो सरकार ने आपके लिए चीज़ा सही कर दी थोड़ी आसन बना दी बट as an educator या as a school administration आप कह लिज़े या होती है या वह अपने आप से यही क्या करता है expectation रगता है कि वह best of education आपको दे पाए तो इसमें में क्या करते हैं हम लोग कर देता थोड़ा फिर बदल जी हां mcqs बना देता है थोड़ा टफ टफ बनाने के तरीके क्या है एक देदेंगा असर्शन रीजन ठीक है असर्शन रीजन वाले question क्या होंगे एक statement देदिया जाएगा और दूसरा reason देदिया जाएगा और आपसे यह पूछ लिया जाएगा कि भाई या तो पहले तो यह पूछा जाएगा कि दोनों statement true है की नहीं है या इन में से कोई एक true है या फिर यह और बाद में यह प ठीक है जो hot की बात होती है या higher to thinking question की बात होती है उसमें multiple choices of options आपको मिलते हैं जी हां एक set of code दिया जाता है और उस code के basis पर आपको क्या मिलेंगे option मिलेंगे वह a b और c d ठीक है या फिर a b and d either a b और c या फिर none of these types आपको क्या मिल जाएंगे option मिल जाएंगे और a b c d 4 code मिल बेजना यह release recent edition है यह recent trend आप कह लिजिए यह follow करा जा रहा है किसमें mcqs में ठीक है तो mcqs की जब हम बात करते हैं तो यह एक mark के question रहते हैं ठीक है और जो average time आप कह लिजे एक mcq को solve वरने में आपका लगना चाहिए वह लगना चाहिए 10 से 15 सेकंड के बीच जी हां 10 से 15 12 सेकंड के बीच में आपका एक mcq answer जो है वह खतम हो जाना चाहिए ठीक है अगर मैं बात करता हूं 20 25% के बीच में चालीस मांक का अगर आपका यूटी हो रहा है तो तक्रीवन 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 दस से बारा मांक्स के आपके काएंगे mcqs आएंगे और वह 10 से बारा ठीक है descriptive में सबसे पहले आते हैं very short answer ठीक है very short answer type questions की जब हम बात करते हैं तो यह क्या होते सकते ठीक है इनको attempt करना पड़ेगा आपको एक लाइन में या अगर आप word limit की बात करो कि आप थोड़ा आपको extend होना है तो max to max आप कितने में दो लाइन में इसको क्या कर सकते हो attempt कर सकते हो अब देखो आप क्या है कि नया पाटन जो questions का दो हम देखे रहे हैं तो answer writing अभी नया pattern आदा है answer writing हम लिख रहे हैं सिधर सिधर straight away points में ठीक है तो कम से को हम को यहां पर कित्ते दिन है दो पॉइंट अब आप बोलोगे करना सर हमारी teacher ने तो बोला था कि एक माक का question है तो एक पॉइंट दो दो माक का है तो दो तीन है का है तो तीन दो देखो बात बिलकुल सही है दो पॉइंट में इसलिए बोल रहा हूं ताकि आप क्या हो जाओ safe and secure हो जाओ कि in case अगर आप कते ही ऐसा नहीं समझ सकते कि मैं कम लिखों और मिलको जादर नमबर मिल जाए आप यह expect बिलकुल मत करके चलना आप सुर्षण का paper attempt कर रहे हो आपको लिखना तो पढ़ेगा ही आप लिखने से भाग नहीं सकते तो यह हैं very short answer type questions ठीक है बाकी और जी questions जैसे short answer type हो गये long answer type ह वो भी हम discuss करने वाल है बट फिलाल इस यह वीडियो किसके बारे में very short answer type तो चलिए without any kind of further weight कुछ examples देखते हैं आपके सामने चलिए what do you mean by core coin ठीक है कोरियोन ठीक है यह इस term का क्या मूल रहा है सिधर सिधर definition मांग रहा है जब हम definition की बात करते तो यह क्या हो जाते किसी बीक इंसान से किसी कोई भी काम forcefully कराना ठीक है कोरियोन मेंस forcing someone to do something against his or her will सिधर सिखानी है सिधर definition मांग रहता नहीं है क्यों नहीं है क्योंकि यह एक open and question है simple एक grammar या आपके लिए English language related question है वाई एक term है उसका मतलब पूछा गया आपसे सापको सिफ मतलब बताना है अगर यह term किसी particular aspect से क्या होता related होता या इसको किसी और particular historic घटना से जोड़ के या फिर आप political term से जोड़ के दिया why cannot government school celebrate religious festival religious festival government school क्यों celebrate नहीं कर सकता क्यों क्योंकि हमारे इंडिया क्या है एक secular state है तो government schools are institution of government and no government institution can promote any religion on its own सिद्धी सिकानी है यहां पर जा सदा आप एड कर सकतो आज इंडिया कि इस आप सेक्यूलर कि स्टेट कि यह भी हमने बता दिए भाई क्यों government क्यों नहीं कर रहे क्योंकि इंडिया क्या है एक secular state है तो यह एक aspect यह हो गया आपका और दूसरा आपका government school institutions फ़ला आगया तो ऐसे आपके सकतो आंसर को complete कर सकते हो या आप चाहो तो एक्स्टा लिख सकते हो ने तो यहां तक भी आंसर क्या है अपने आप में complete है name the country and the political leader during whose rule large number of Jews were persecuted persecuted का मतलब आजाता है क्या मार दिये गए इतिंकी हत्या कर दिया गया था काफी सारे juice को मौत का घाट उतार दिया गया था यहां पर दो aspect पूछ रहा है एक तो नेम दा हिंट थी हमको कि जिनके दोरान क्या कर दिया जिनके टाइम के दोरान juice को मारा गया था ठीक है तो बात करते हैं जब इसकी तो हम country की बात करें जर्मनी और उसका रूलर हो गया क्या आपका हिटलर तो large number of Jews were persecuted in Germany during the Hitler's rule तो इसमें यह लिख सकते हो अंडर यूथिनिश्य प्रोग्राम दूरिंग 1940 तो 43 यह 45 के आसपास यह क्या हुआता है जूस की काफी मात्रा में काफी तादात में हत्या कर दी गई थी वाट इस दो पोजिशन आफ माइनोरिटी इस इन इस्राइल ठीक है यहां पर देखो यहां पर भी क्या ओपनेंट सा क्वेश्चन है ठीक है पूछ रहा है कि इसराइल की जो माइनोरिटी से उनकी क्या पोजिशन है या वो उनको किसे सबसे रखा जा रहा है उनकी condition के बार तो इस से रिलेटेट आप इंट्रोड़क्शन दे सकते हो कि इसराइल इस अ कांट्री विच इस तेर इन विच जूस आर इन मेजॉरिटी इस पोजिशन आफ मैंटरी इस वेरी पूर इन इसराइल आज आज दे आट रहा प्या पॉइंट हो गया पहला आपने बता दिया मै अनवारिटी का क्या हाल है what is discrimination discrimination क्या है सीधर defeh射इशन ज पूच रहा है visit you know how khتم kanna you take it discrimination refers to the practice when people are treated differently on the grounds of religion sex caste etc yeah being a different age-book abc a cocktail a cough type cage up definition अबे सकतो ये definition आपने कहा 6th standard में पड़ी थी, ठीक है? where, discrimination is the physical and behavioral output of प्रेजुडाइस और स्टीरियोटाइब यह भी क्या का सकते हो आप इस पर्टिकुलर क्वेस्टिन की ऐसे भी डेफिनेशन दे सकते हो कि डिस्क्रिमेनेशन अल्टिमेटली है क्या यह एक फिजिकल या बिहेविरल आउट्पूट है आउट्पूट का मतलब इफेक्ट हो गया ठीक है क्या है यह इफेक्ट है ऑफ किसी इसका इफेक्ट है यह अपने आप में प्रेजुडाइस और स्टीरियो टाइप का क्या कर सकती कि इंडिन स्टेट इंटिर्वीनि इन रिलीजिस अफेस इंट क्या कर सकती है उपने बता दिया आप बता ये क्यों करती है क्यों करती है to provide social justice ठीक है दूसरा point टाल दो यहाँ पर example abolition of untouchability under आर्टिकल 17 दूसरा आपके सामने दूसरा आपके सामने क्या हो जाएगा एक example हो जाएगा कि हमने क्या करा है यही social justice को provide करने के लिए हमने abolition of untouchability जो एक प्राक्टिस हुआ अगर दिते हिंदुविजम की उसको abolish कर दिया किसके तहत करा आर्टिकल 17 के तहत कर दिया है तात्परे सामने आ रहा है ठीक है तो freedom to interpret refers to the independence of all citizens to understand the religion in their own way सिधी सिकानी है भाई सब अपने धर्म को अपने हिसाब से अपने interpretation से अपनी समझ से क्या कर सकते हो आप समझ सकते हो उसका कोज भी मतलब निकाल सकते हो यही होगा आपका freedom to interpret ध्यान दिजेगा यहां पर interpret constitution समत रिलेट करिएगा constitution को interpret करने का freedom आपके पास नहीं है constitution को कौन interpret कर सकता है सिर्फ और सिर्फ जुडिशरी कर सकती है उसमें भी कौन आपके supreme court और ठीक है नेम थ्री फॉर्मर फ्रेंच कोलोनिस उपन एंड कोशन है कोई ज्यादा नहीं है बुक के अकोडिंग तीर फ्रेंच कोलोनिस के नाम देने है Algeria, Tunisia और Morocco ऀसे अपर सब्क्राइब केण घ्राइब का कर सकते है जो की नौन सर्किysis को जाता है तो 2004 में क्या करता है France अपने नियम लेकर आता है कि कोई भी student जो है कोई भी ऐसा निशान नहीं पहन कर आएगा कोई भी ऐसा symbol पहन कर नहीं आएगा जो कि उसके religion के लिए होई आफिर जो कि एक religion को depict करता हो तो in February 2004 France passed a law banning students from wearing any conspicuous religious or political science or symbol which type of state gives you religious freedom उस particular state का nature पूछा है जो आपको religious freedom देगा तो जाहिर सी बात है कौन देगा एक secular state ही आपको religious freedom दे सकता है तो only a secular state gives its citizens religious freedom name two festivals in India that are celebrated by both Hindus and Sikhs Hindus और Sikhs चो है कौन सा ऐसा festival है जो दोनों साथ में मनाते हैं बहुत open end question है लोडी हो गई और दिपावली हो यह कैसे आपके सकते हो events है यह festivals है जो कि दोनों साथ में मनाते हैं तो यह थे आपके सामने क्या कुछ extra questions जिनको attempt करने लिए आपको बताया देखो अब extra questions जरूरी नहीं है कि इतना है आप क्या कर सकते हो इनको daily questions निकाल निकाल के practice कर सकते हो आप हमारे वीडियोस देख सकते हैं वीडियोस देख सकते हैं वीडियोस देख सकते हैं तो आपसे कोई भी टाइप का coupon का content जो है यह हमें कैसे मिल सकता है क्या हमारी books और e-books कुछ नहीं करना यह जो books और e-books है यह आपको अविलेबल हो सकती है और इसमें बहुत ही डीटेल्स बरें और टीम विल गेट बाक तो यह उन दिसमाना बने रही हमारे सूशल मीडिया हैंग आउट्स पर जो कि हैं फेस्बूट टेलिग्राम इस्टाग्राम और आपके ट्विटर पर कुछ बिहाइंड दसीन और कॉमिक सीन्स के लिए क्या कर सकते हैं हमारे सूश कर दो